Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 10 December 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हम ले रहे हैं कि फोर्ब्स की 2011 दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण किस नंबर पर हैं? इसका राइट आंसर होगा सेकंड नंबर थर्टी सेवेंथ। भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने फोर्ब्स की दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की 2021 की सूची में सैंतीसवां स्थान प्राप्त किया है। इस, यह सूची का 18वां संस्करण था। उन्हें लगातार तीसरे साल सूची में शामिल किया गया है। वह 2020 में इकतालीसवें नंबर पर थीं और 2019 में वो चौंतीसवें नंबर पर थीं। भारत की सातवीं महिला अरबपति और सबसे धनी स्वनिर्मित अरबपति फाल्गुनी नायर संस्थापक और सीईओ नायक सूची में अट्ठासीवें नंबर, एटी एट्थ नंबर पर हैं। एचसीएल टेक्नोलॉजी की चेयरमैन रोशनी नादर मल्होत्रा, वो भारत में एक सूचीबद्ध आईटी कंपनी का नेतृत्व करने वाली महिला हैं जो इस सूची में बावनवें नंबर पर रही थी, 52 नंबर पर। इसी सूची में बायोकॉन की कार्यकारी अध्यक्ष और संस्थापक किरण मजूमदार शाह बहत्तरवें नंबर पर रही हैं। दुनिया की तीसरी सबसे अमीर महिला मैकेंजी स्कॉट, जो परोपकारी लेखक अमेजॉन के संस्थापक जेफ बेजोस की पूर्व पत्नी हैं, फोर्ब्स की सूची 2011 में शीर्ष पर रही हैं। उन्होंने निवर्तमान जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल की जगह ली है, जिन्होंने 17 पुनरावृत्तियों सूची में से 15वें शीर्ष स्थान पर कब्जा हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया पावर इंडेक्स 2021 में भारत किस स्थान पर है? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन, चौथे स्थान पर। Lowy institute Asia power index 2021 के अनुसार भारत को एशिया प्रशांत क्षेत्र में व्यापक शक्ति के मामले में 26 देशों में 100 में से 37.7 के समग्र स्कोर के साथ चौथा सबसे शक्तिशाली देश माना गया है। भारत के ओवरऑल स्कोर, स्कोर में 2020 की तुलना में दो अंक की गिरावट आई है। भारत 2021 में फिर से प्रमुख शक्ति से कम हो गया है। भारत एशिया के उन 18 देशों में से एक है जो 2021 में अपने समग्र स्कोर से नीचे की ओर चल रहे हैं। एशिया प्रशांत क्षेत्र में समग्र शक्ति के लिए शीर्ष 10 देश हैं: संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, जापान, भारत, रूस, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया, सिंगापुर, इंडोनेशिया और थाईलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पर किसने प्रतिबंध लगाया है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन आरबीआई ने।
आरबीआई रिजर्व बैंक ने Nagar urban cooperative bank limited Ahmednagar Maharashtra पर कई नए प्रतिबंध लगा दिए हैं, जिनमें ग्राहकों को दस हजार रुपये तक की ही निकासी मिल पाएगी। आरबीआई ने छह महीने के लिए बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा छप्पन के साथ पठित बैंकिंग विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा पैंतीस ए की उपधारा के तहत निहित शक्तियों के प्रयोगों में निर्देश जारी किए हैं। बैंक बिना भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्वानुमोदन के किसी भी ऋण और अग्रिम को अनुदान या नवीनीकृत नहीं करेगा, कोई निवेश नहीं करेगा, कोई दायित्व नहीं उठाएगा, किसी भी भुगतान का हस्तांतरण या अन्यथा किसी भी संपत्ति का निपटान नहीं करेगा। बैंक अपनी वित्तीय स्थिति में सुधार होने तक प्रतिबंधों के साथ बैंकिंग व्यवस्था या व्यवसाय करना जारी रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजूवेली वेटलैंड किस राज्य का सोलहवां पक्षी अभ्यारण्य बना है? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन तमिलनाडु। तमिलनाडु के विल्लुपुरम जिले में स्थित काजूवेली वेटलैंड को पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री में पर्यावरण और वन सचिव सुप्रिया साहू द्वारा सोलहवां पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है। घोषणा वन्यजीव अधिनियम 1972 की धारा 18 की उपधारा एक के तहत किया गया है। पुलकिट झील के बाद काजूवेली वेटलैंड को दक्षिण भारत में दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है, यहाँ पर नाम गलत हो गया है, यहाँ पर नाम होगा ओलाफ स्कोल्ज। ओलाफ स्कोल्ज किस देश के नए चांसलर बने हैं? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन जर्मनी। जर्मन सांसदों ने आधिकारिक तौर पर सोशल डेमोक्रेट ओलाफ स्कोल्ज को नए चांसलर के रूप में चुना है। एंजेला मार्केल के तहत 16 साल के रूढ़िवादी शासन शासन को समाप्त कर दिया गया है। वह अपने सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी व्यापार के अनुकूल फ्री डेमोक्रेट और ग्रीन से बनी सरकार का नेतृत्व करेंगी। पार्टियों का एक गठबंधन जर्मनी में संघीय स्तर पर पहले कभी नहीं आजमाया गया था। तिरसठ वर्षीय स्कोल्ज ने पहले मर्केल प्रशासन के दौरान कुलपति और वित्त मंत्री के रूप में कार्य किया, फिर जर्मनी के अगले चांसलर के रूप में शपथ ली। ओलाफ स्कोल्ज ने कम से कम तीन सौ उनहत्तर मतों का आवश्यक बहुमत हासिल किया है। जर्मन संविधान के अनुच्छेद तिरसठ पैरा दो के आधार पर उन्हें जर्मनी के संघीय गणराज्य का चांसलर चुना गया है।
ई सवारी इंडिया ई बस गठबंधन किसने लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन नीति आयोग ने। National Institute of Transforming India यानी नीति आयोग ने कन्वर्सेज एनर्जी सर्विस लिमिटेड और वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट इंडिया के साथ साझेदारी में और ट्रांसफॉर्मेटिव अर्बन मोबिलिटी इनिशिएटिव के साथ ई सवारी इंडिया इलेक्ट्रिक बस गठबंधन लॉन्च किया है। इस पहल का उद्देश्य भारत में ई बस सेवाओं को निर्बाध रूप से अपनाने की प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए विभिन्न हितधारकों, केंद्र और राज्य सरकार की एजेंसियों, पारगमन सेवा प्रदाताओं, मूल उपकरण निर्माताओं के ज्ञान को साझा करना है। ई सवारी इंडिया इलेक्ट्रिक बस गठबंधन केंद्र, राज्य और शहर स्तर की सरकारी एजेंसियों, ट्रांजिट सेवाओं प्रदाता, मूल उपकरण निर्माताओं, वित्तीय संस्थानों के माध्यम से और सहायक सेवा प्रदाता भारत में ई बस अपनाने पर ज्ञान और उनकी सीख को साझा करने में सक्षम होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने उत्तराखंड और ने उत्तराखंड और किस राज्य में परियोजनाओं के लिए एशियाई विकास बैंक के साथ दो हज़ार चौहत्तर करोड़ रुपए के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका राइट आंसर होगा fourth option, sorry first option Tamil Nadu. सरकार ने तमिलनाडु में एक किफायती आवास परियोजना और उत्तराखंड में जल स्वच्छता कार्यक्रम के लिए एशियाई विकास बैंक के साथ दो हज़ार चौहत्तर करोड़ रुपए के दो ऋण करार किए हैं। तमिलनाडु में शहरी गरीबों की समावेशी और टिकाऊ आवासों तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए सरकार और एडीपी ने एडीबी ने 15 करोड़ डॉलर लगभग 1132 करोड़ रुपए के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के बाद किस देश ने चीन के बीजिंग में आयोजित होने वाले शीतकालीन ओलंपिक का राजनीतिक बहिष्कार किया है? इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन ऑस्ट्रेलिया और कनाडा। बीजिंग में 2022 में होने वाले शीतकालीन ओलंपिक से पहले चीन को एक और झटका लगा है। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के बाद अब कनाडा ने भी चीन की राजधानी बीजिंग में आयोजित होने वाले शीतकालीन ओलंपिक खेलों के राजनयिक बहिष्कार का ऐलान किया है। 8 दिसंबर को कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के अनुसार आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से इसकी जानकारी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगामी वितरण मामले में दुनिया के सामने, यहां पर होगा आय वितरण के मामले में पूरी दुनिया में के सामने असमान राष्ट्रों में शामिल है भारत, और भारत की शीर्ष एक प्रतिशत आबादी के पास राष्ट्रीय आय का कितना प्रतिशत हिस्सा है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन बाईस प्रतिशत। आय वितरण के मामले में पूरी दुनिया में भारत एक गरीब और बहुत ही असमान देश के रूप में खड़ा है, जिसकी शीर्ष एक प्रतिशत आबादी के पास वर्ष 2021 में कुल राष्ट्रीय आय का पांचवा हिस्सा है और नीचे का आधा हिस्सा सिर्फ तेरह प्रतिशत है। विश्व असमानता रिपोर्ट 2022 शीर्षक वाली यह रिपोर्ट विश्व असमानता लैब के सहनिदेशक लुकास चांसल द्वारा लिखी गई है और फ्रांसीसी अर्थशास्त्री थॉमस पिकेटी सहित कई विशेषज्ञों ने इस रिपोर्ट को तैयार करने करने में अपना बहुमूल्य सहयोग दिया है। भारत की शीर्ष 10 प्रतिशत और उस पर भी शीर्ष एक प्रतिशत कुल राष्ट्रीय आय का क्रमशः सत्तावन प्रतिशत और बाईस प्रतिशत है। नीचे का 50 प्रतिशत हिस्सा घटकर 13 प्रतिशत आय तक सीमित हो गया है। इस तरह भारत एक समृद्ध अभिजात वर्ग के साथ एक गरीब और बहुत असमान देशों के रूप में खड़ा है। नेक्स्ट है, दूरसंचार विभाग ने सभी मोबाइल सेवा प्रदाता कंपनियों में से एक व्यक्ति को अधिकतम कितने सिम रखने की इजाजत दी है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन नौ सिम। दूरसंचार विभाग ने हाल ही में मोबाइल सेवा प्रदाता कंपनियों से एक व्यक्ति को अधिकतम नौ सिम से अधिक जारी न करने का आदेश दिया है। जम्मू कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में यह संख्या छह है। टेलीकॉम डिपार्टमेंट ने टेलीकॉम कंपनियों को उन सभी मोबाइल नंबर को डेटाबेस से हटाने के लिए कहा है जो नियम के अनुसार इस्तेमाल नहीं किए जा रहे हैं। तो ये आज का यानी 10 दिसंबर 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस का वीडियो था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो का पीडीएफ लिंक आपको हमारे Telegram channel success with Rai academy से मिल जाएगा, आप उसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।